धर्मसंसत में गांधी पर विवादित बोल महंत राम सुंदर दास ने छोड़ा मंच दिया बड़ा बयान हरिद्वार में 17 से 19 दिसंबर तक धर्मसंसत चली जिसमें साधुसंतों के दिये गए भाशन के वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं एशिया नेट न्यूस के अनुसार हरिद्वार के अलावा देश के दूसरे राज्यों में भी धर्मसंसत का आयोजन किया जा रहा है रविवार कुरायपूर में इसी कारिक्रम में काली चरण महाराज ने महात्मा गांधी के खिलाफ अपमान जनक शब्द का इस्तिमाल किया जिसके बाद बहाँ पर मौजूद महेंत राम सुन्दर दास ने नाराज की जिताई और कहा कि मैं इस धर्मसंसत से खुद को अलग करता हूँ महात्मा गांधी के खिलाफ अपमान जनक शब्दों के इस्तिमाल के बाद महेंत राम सुन्दर दास मंच पर आये उन्होंने कहा मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ कि इस बात को कि इस धर्मसंसत के मंच से जो बात कही गई जिस पर आप सबने खुब दालिया बजाई थी क्या महात्मा गांधी सही में गद्दार थे टीवी का रिकॉर्ड है आप सब देखिए यही शब्द कहा गया था ताली और थाली खुब बजी थी 1947 की वह घटना याद करिये जिस परिस्यती वर्ष भारत सुतंत्र हुआ महात्मा गांधी ने क्या कुछ नहीं किया अब उनके विश्य में इस धर्मसंसत से ऐसी बात मैं बहुत शमा चाहता हूँ आप सबसे लेकिन इस धर्मसंसत से मैं खुद को अलग करता हूँ एशिया नेट न्यूस के अनुसार महंत रामसंदर्दास कॉंग्रेस के पूर्व विधायक और 36 गढ़ गौस सेवा आयोक के अध्यक्ष है सोशल मीडिया पर महंत रामसंदर्दास के इस फैसले को देखते हुए लोग लगातार प्रतिक्रियां देते दिखाए दे रहे हैं मशूर फिल्मेकर और पत्रकार विनोत कापडी ने लिखा कि धर्म ये होता है बाफू को गाली देने पर महत रामसंदर्दास ने खुद को गाली गलोज वाली अधर्म संसत से अलग किया कॉंग्रिस की नेशनल मीडिया कॉडिनेटर रादिका खेडा ने लिखा रिस्पेक्ट किये है हमारा हिंदू धर्म और ऐसे होते हैं हमारे संत सही माइने में ये हमारे धर्म के संरक्षक है वरिष्ट पत्रकार उमा शंकर सिंग ने लिखा कि इनकी बातों को अधिक से अधिक लोगों तक पहुचाएगे ऐसे संत समाज को सही राह दिखाने वाले होते हैं आपकी कहराए है इस खबर को देखने के बाद हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं जिससे हार खबर की अपडेट आप तक पहुचे